तो जैसा कि आप सब जानते हो, उड़ीसा में एक भयानक train accident हुआ था जिसमें तकरीबन 300 लोगों की डेथ हो चुकी है और 800 से भी ज़्यादा लोग घायल हैं। सभी एक्टर्स और नेता लोग सोशल मीडिया पर अपना दुख व्यक्त कर रहे हैं। तो वहीं sonu sood ने भी एक वीडियो डालते हुए कहा है कि सिर्फ ट्वीट करने से कुछ नहीं होगा। उन्होंने कहा, सरकार को एक दूसरे पे इल्ज़ाम लगाने से अच्छा उन लोगों के बारे में सोचना चाहिए जिन्होंने अपने परिवार के सदस्य को खोया है। सोनू ने कहा, मुआवजा तो दो तीन महीनों में ख़त्म हो जाएगा, लेकिन जिन लोगों के पैर टूट गए हैं या कंधा टूट गया है वो कभी दोबारा काम नहीं कर पाएंगे। इसलिए सरकार को एक नीति लानी चाहिए, पेंशन की व्यवस्था के तहत उन्हें एक निश्चित राशि सुनिश्चित की जानी चाहिए। तो दोस्तों, आपको sonu sood की ये राय कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को LIKE कर लीजिएगा।